हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? आज मैं करंट के कुछ क्वेश्चंस कराऊँगा। हमारे केमिस्ट्री वाले सर ऐसे बोलते हैं बच्चों को। हेलो बच्चों, क्या हाल चाल? आज मैं बोल रहा हूँ आप लोगों से, मैंने कहने का मतलब आप लोग कैसे हो? फाइन, मस्त। आज मैं कुछ करंट के क्वेश्चंस कराऊँगा बेटा, ओके? करंट के तीन चार क्वेश्चंस हैं जो मुझे लगा कि मेरे को कराना चाहिए, वरना आपके साथ बेईमानी हो जाएगी, क्या पता पेपर में आ जाए। अच्छे क्वेश्चंस हैं, क्वेश्चंस के कोई लिमिटेशंस नहीं होते, जितना करो उतना कम है। मैं तो आपको सिर्फ एक आइडिया दे सकता हूँ, एक आपको स्ट्रक्चर बता सकता हूँ कि ऐसे क्वेश्चंस ऐसे होते हैं। क्वेश्चन प्रैक्टिस करना आपका काम है मैक्सिमम। आपके सामने एक क्वेश्चन है, ये आपके सामने एक सर्किट है, राइट? यहाँ पे तीन रेजिस्टेंस हैं, R1 five ohm, R2 ten ohm and R3 is equal to fifteen ohm. हम आपके सामने आज तीन क्वेश्चंस करेंगे। ये फर्स्ट क्वेश्चन है, सेकंड क्वेश्चन है और ये थर्ड क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये है कि आपके पास एक सर्किट है जिसमें तीन रेजिस्टेंस हैं, R1 is equal to five ohm, R2 is equal to ten ohm and R3 is equal to fifteen ohm. आपसे पूछा गया है कि तीनों करंट के बारे में बताओ, इंडिविजुअल करंट। आपको सब कुछ बताना है। इसमें क्या बताना है आपने? I1 बताना है, I2 बताना है और I3 बताना है। मुझे तीनों करंट की जानकारी देनी है, I1 की देनी है, I2 की देनी है और I3 की। तो सबसे पहले हम कभी भी इंडिविजुअल करंट तो हम बाद में निकालेंगे, सबसे पहले हम दिमाग ये लगाएँगे, ब्रेन ये लगाएँगे कि टोटल करंट पहले निकाला जाए, ताकि टोटल करंट इस सेल से क्या निकल रहा है पहले ये पता किया जाए। तो इसके लिए सबसे पहले आपको टोटल रेजिस्टेंस निकालना पड़ेगा। ये तीनों पैरेलल में है, तो आप पहले इनका आर इक्विवेलेंट निकालो, one upon R one plus one upon R two plus one upon R three. आप इसे सॉल्व करोगे, one by five, one by ten plus one by fifteen. Okay, five ten fifteen का एलसीएम थर्टी आ गया, ऊपर six plus three two thirty. कैसे? फाइव टेन फिफ्टीन का एलसीएम निकालने आता होगा, five ten fifteen thirty, five six three and यहां से आ गया आर इक्विवेलेंट दो थर्टी अपॉन इलेवन। ठीक है जी, ओके सर, डन। अब निकालो टोटल करंट। जैसे टोटल रेजिस्टेंस आ चुका है ई बाय are.
हो गया ई अपॉन आर इक्विवेलेंट। अब ईएमएफ क्या है, ये रखा है, ईएमएफ टेन है, तो ten upon thirty by eleven, one hundred ten ऊपर जाकर ये आ गया इलेवन बाई थ्री एम्पियर। बोलोगे अच्छा सर ये तो आपने टोटल करंट भी निकाल दिया, अब आप सब इंडिविजुअल करंट निकालो। तो आपको ये निकालना है सब इंडिविजुअल करंट, I one निकालना है, आई टू निकालना है, I three निकालना है, आपने ये निकालना है। तो बोलोगे सर हम ये भी निकाल सकते हैं, अगर आप बोलोगे तो। मैं बिल्कुल क्यों नहीं बोलूंगा, क्यों नहीं बोलूंगा भाई। तो थोड़ा सा आपको ब्रेन लगाना पड़ेगा, ज्यादा नहीं बोलूंगा, थोड़ा सा ब्रेन लगाना पड़ेगा। अब ब्रेन ये लगाना पड़ेगा कि साफ दिख रहा है कि ये आर वन, are to और आर थ्री तीनों पैरेलल में हैं, तो पैरेलल में हम इनके वोल्टेज को सेम कर सकते हैं। V one is equal to V two is equal to V three लिख सकते हैं। किस बेस पे, क्योंकि तीनों पैरेलल में हैं। और पैरेलल में हम इनके वोल्टेज को सेम कर देते हैं, I one R one, V two I two R two and V three I three R three. सबका voltage I R I R same कर दिया मैंने, और सबका वोल्टेज सेम है तो क्यों ना हम सबको एक वैल्यू एक्स के बराबर मान लें। एक्स के बराबर हम इसे मान लें तो चलेगा, बिल्कुल चलेगा, आराम से हम बराबर मान सकते हैं, या बिना एक्स माने भी कर सकते हैं। बोलोगे कैसे कर सकते हैं, मैं आपको बताता हूं, कोई जरूरत ही नहीं है। तीनों के तीनों आपको दिख रहा है कि तीनों के तीनों का वोल्टेज पैरेलल है, पैरेलल में सेम होता है, और वो किसके पैरेलल है, बैटरी के पैरेलल है। तो बोलोगे सर फिर तो आप इसका वोल्टेज आप बैटरी के बराबर लिख दो। कितना बैटरी का वोल्टेज है, टेन। तीनों आपस में पैरेलल है, तो तीनों जब पैरेलल है तो हम आराम से I R सबका वोल्टेज, सबका वोल्टेज बराबर होगा, सेल भी इसके साथ पैरेलल है, सेल के बराबर हो जाएगा। अब आ गया I one R one is equal to ten, I one R one is equal to ten, तो यहां से I one आ गया ten upon R one. R one की वैल्यू कितनी है बेटा, five, ten by five. I two की अब दूसरा, दूसरा क्या है, इसका वोल्टेज भी टेन, सबका तो वोल्टेज सेम है, आई टू are to भी टेन है, सबका voltage I R I R सब टेन के बराबर है, ईएमएफ के बराबर है, क्यों, सब पैरेलल में है, सेल भी पैरेलल में है। अब आई टू are to भी टेन, यहां से आई टू की वैल्यू अगर हम निकालना चाहें ten upon R two, R two आपका कितना है बेटा, आ गया वन एम्पियर। ओके, अब हम निकालते हैं थर्ड करंट। फिर आई थ्री आर थ्री भी टेन है, इसका भी वोल्टेज आई आर भी टेन है, सब तो पैरेलल है, सेल के बराबर सबका वोल्टेज होगा, पैरेलल में सब सेम हो जाते हैं। ओके, यहाँ से क्या आ गया, I three is equal to देखो क्या आ गया, ten upon R three. R three की वैल्यू कितनी है, fifteen, two by three ampere. सबका अपना अपना करंट आ गया, टोटल रेजिस्टेंस आ गया, टोटल करंट आ गया। आप तीनों को अगर ऐड करोगे, ऐड करो two ampere, one ampere, three ampere को ऐड करो, देखो टोटल करंट आ जाएगा। तीनों को ऐड करो ना, तीनों को ऐड करो, टोटल करंट आ जाएगा। तो टोटल रेजिस्टेंस निकाल सकते हो, टोटल करंट निकाल सकते हो, इंडिविजुअल करंट निकाल सकते हो, चॉइस, ये आपकी चॉइस है। तो यहाँ पे क्या कॉन्सेप्ट था, तीनों पैरेलल में है, तीनों पैरेलल में है। पैरेलल में क्या होता है, सबका वोल्टेज सेम होता है, और बैटरी भी इनके साथ पैरेलल में है, क्यों पैरेलल में है, देखो बैटरी ये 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 सब पैरेलल में है, तो इनका वोल्टेज, इनका वोल्टेज, इनका वोल्टेज, इनका वोल्टेज सब सेम होगा। इसका मतलब इसका वोल्टेज I one R one, इसका voltage I two R two, इसका voltage I three R three, I सब ई के बराबर। इसके बाद इंडिविजुअल निकाल देंगे टोटल करंट वगैरह सब। बोलोगे सर बहुत अच्छी बात है सर, बहुत अच्छा क्वेश्चन था आपने कराया, वेल, लेकिन इसी में मैं एक ट्रिक सिखाऊँगा। मैं चाहता हूं कि आप बहुत अच्छे से सीखो फिजिक्स, मतलब ये तो समझ में आ गया होगा आपको। अब मैं इस क्वेश्चन में एक बहुत बड़ा चेंज लाने वाला हूं, वो चेंज आपको ध्यान से समझना। बोलो सर क्या चेंज लाने वाला हूं? चेंज ये लाने वाला कि मान लो इसके साथ मैं एक रेजिस्टेंस यहां, अब मैंने सेल के साथ भी एक रेजिस्टेंस जोड़ दिया। अभी तो सेल के साथ कुछ नहीं था, अब मैंने एक रेजिस्टेंस यहां भी अटैच कर दिया आर, तो मान लो वन ओम का कर दिया। बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट, जबरदस्त कॉन्सेप्ट। तो अब इस सवाल को हम कैसे करें सर? सर अब इस क्वेश्चन को हम कैसे करें सर बताइए, मैं बताता हूं कैसे करेंगे। यहां पे भी वही काम करेंगे। सबसे पहले टोटल रेजिस्टेंस, सबसे पहले इन तीनों का निकालेंगे। किसका हम निकालेंगे, किसका, R one, R two, R three. पहले इनका नेट निकालते हैं, ये पैरेलल में है, इन तीनों का हमने आर डैश मान लिया, one upon R one, one upon R two plus one upon R three.
और जब आप सॉल्व करोगे, अभी मैंने सॉल्व किया था दो मिनट पहले, one upon five, one upon ten plus one upon fifty, solve करके आर डैश की शायद वैल्यू आ गई थी थर्टी बाई इलेवन, ये आ गया सिक्स थ्री टू, ये इनका नेट आया। अब आते हैं टोटल इक्विवेलेंट। अब ये तीनों जो आएँगे सॉल्व होके वो डायरेक्ट इस आर के साथ जुड़ जाएँगे जो मैंने सेल के साथ डायरेक्ट जोड़ा है एक नया रेजिस्टेंस। तो लास्ट में ये आर डैश और आर, ये पूरा जो सॉल्व होकर आर डैश आएगा वो इसके साथ सीरीज में हो जाएगा, आर डैश प्लस आर। तो आर डैश प्लस आर कितना हो गया, R dash thirty by eleven और आर आपका वन, तो इनको करोगे thirty by eleven plus one forty one by, ये आ गया फाइनल इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस। फिर आप निकालोगे total current E upon R equivalent. EMF क्या लोगे बेटा, ten upon R equivalent forty one by eleven. Okay, तो ऊपर जाकर कर ही देता हूं वरना बोल डायरेक्ट कर दिया आपने सर। ये आ गया one hundred ten by forty. ये वैल्यू किसकी आ गई बेटा, ये आ गई टोटल करंट की। ओके, अब यहां पर बोलोगे सर फिर वही आप तो सेम वैसे ही कर रहे हो, बस एक रेजिस्टेंस बढ़ गया है। फिर बोलोगे सर इन तीनों का वोल्टेज सेम होगा, बिल्कुल बोलूंगा। क्या सेम होगा, V one is equal to V two is equal to V three same होगा, लेकिन अब ये सेल के बराबर नहीं होगा, अब ये सेल के ईएमएफ के बराबर नहीं होगा। इससे पहले क्या था, तीनों का वोल्टेज सेम था और वो टेन के बराबर था, फिर हमने सबका करंट फटाफट निकाल दिया था। यहां पे क्या है कि अगर आपको किसी भी सर्किट में ये लगता है कि सेल के साथ भी कोई रेजिस्टेंस डायरेक्ट जुड़ा है तो वोल्टेज इन तीनों का तो आपस में सेम होगा, बिल्कुल सेम होगा। इसलिए सेम होगा क्योंकि ये तीनों पैरेलल में है, लेकिन वो सेल के बराबर नहीं होगा। अब सेल के किसके साथ एक और रेजिस्टेंस जुड़ा है, डायरेक्ट जुड़ा है, तो कुछ वोल्टेज ये ड्रॉ कर लेगा, ये अपनी तरफ खींच लेगा, कुछ ड्रॉ कर लेगा, फिर जो बचेगा वो इनके बराबर। याद रखना। तो आपस में तो तीनों वोल्टेज बराबर होंगे, लेकिन सोचोगे कि सेल के वोल्टेज के बराबर हो जाए, टेन वोल्ट के बराबर हो जाए, अब वो टेन वोल्ट के बराबर नहीं होंगे क्योंकि इसके साथ भी एक रेजिस्टेंस जुड़ा हुआ है डायरेक्ट। हाँ, अगर ये नहीं होता सेल के साथ तब तो हम बोलते तीनों का वोल्टेज सेम है और वो सेल के ही बराबर, ये ध्यान रखना। तो अब यहां से क्या करें भाई, यहां से एक काम करते हैं, ईएमएफ के बराबर नहीं है बट आपस में तो बराबर है, तो I one R one plus I two.
is equal to I two R two is equal to I three R three. Yes, ये आपस में तो बराबर होंगे। क्यों बराबर होंगे? क्योंकि इनका वोल्टेज सेम है। ये अलग बात है कि सेल के बराबर नहीं, क्यों नाम सब सेम वैल्यू को एक्स मान। तो कैसे होता है ये क्वेश्चन? जरा सा सेल के साथ एक रेजिस्टेंस चिपक गया, क्या से क्या हो गया देखते देखते। अब क्या हुआ बेटा, यहां से I one कितना हो जाएगा? देखो I one are one भी एक्स है, X upon R one, X upon R, R one क्या है? R one five. I two क्या होगा बेटा? X upon R two, R two कितना है? Are to कितना है बताओ भाई? टेन। I three क्या हो जाएगा बेटा? X upon R three, X upon fifteen. मैंने क्या किया, I one I two I three को एक्स में निकाल दिया। अब लास्ट में क्या करना, जब इतना आप कर दोगे तो फाइनली आपको क्या करना है, फिर दिमाग लगाना है कि I one I two I three है किसके पार्ट, मेन करंट के पार्ट है, तो I is equal to फिर लिख दोगे I one plus I two I three. Okay, यानी आई, आई कितना है बेटा, total current one hundred ten by forty one is equal to I one, I one कितना है, X by five plus X by ten plus X by fifteen. Solve करोगे one hundred ten by forty one, five ten fourteen का फिर वही एलसीएम आ गया, कितना आ जाएगा thirty, six x nine x eleven x by obviously. Okay, यहां से एक्स निकल के आ गया, क्या निकल के आ गया एक्स, ये कट गया, इधर टेन, एक्स की वैल्यू आ गई थ्री हंड्रेड बाई फोर्टी वन। कैसे आ गया बताना जरा, ये टेन से ये थ्री हंड्रेड, एक्स की वैल्यू आ गई। अब एक्स की वैल्यू यहां रख दो, I one आ गया, एक्स की वैल्यू यहां रख दो, यहां यहां आई टू आ गया, एक्स की वैल्यू यहां रख दो, I three आ गया, तीनों करंट। अगर ये नहीं होता, अगर सेल के साथ कोई रेजिस्टेंस अलग से डायरेक्ट नहीं जुड़ा होता तो पिछला सवाल था, उसमें तो बड़ा आसान था बेटा, तीनों की वैल्यू एक्स नहीं, वहां टेन के बराबर थी, फट से I one I two I three आ गया था। लेकिन जब तीन रेजिस्टेंस हो और उसके अलावा सेल के साथ भी कोई एक रेजिस्टेंस डायरेक्ट जुड़ा रहे तो आपस में तो वोल्टेज सेम होगा, लेकिन वो सोचोगे कि 10 के ईएमएफ के बराबर हो जाए, वो नहीं होगा। तो वहाँ इनको x मानकर तीनों करंट को x के फॉर्म में निकालकर फिर क्या करना है, फिर आपको ये दिमाग लगाना है, ये ब्रेन लगाना है कि भैया ये जो टोटल करंट जो आपने शुरू में निकाला है ये इन्हीं के तो पार्ट हैं। तो I is equal to I one plus I two plus I three, total current आप जानते हो, बाकी सब x के फॉर्म में है, x निकालकर फिर x रख रख कर I one I two I three सब निकाल ये ये बेस्ट क्वेश्चन था, ये काफी अच्छे सवाल में आता है। तो ये समझ में आ गया होगा आपको, एक बार नजर मार लो बेटा, ये काफी, इसने कितना बड़ा झमेला खड़ा कर दिया ये आप देख लो। तो मैं अब इस क्वेश्चन को यहाँ से रिमूव करता हूँ। पहला सवाल मैंने कंप्लीट कर दिया। पहले क्वेश्चन के अंदर दो क्वेश्चन आए हैं कि नहीं, एक में ये नहीं था, सेल अकेला था, और इसमें एक सेल के साथ एक डायरेक्ट जुड़ गया, तो क्वेश्चन में थोड़ा सा चेंज आ गया। अब मैं इसको रिमूव कर देता हूँ, इसका काम कंप्लीट हो गया है। अब हम दूसरे क्वेश्चंस में आ रहे हैं, इसका काम हो जाए फिनिश, तो भी कर दो फिनिश। अब बेटा, अब आप इस क्वेश्चन को देखिएगा, ये सवाल में आपके सामने सब डाटा है, एक सेल E1 है, यहाँ पे E M F E two है और ये सब है, करंट इसमें फ्लो कर रहा है 0.2 एम्पियर। आप इसमें सारे रेजिस्टेंस की जानकारी है, बस इस रेजिस्टेंस की जानकारी नहीं है। हमें इस रेजिस्टेंस के बारे में जानकारी देनी है और ए और बी के बीच क्या वोल्टेज है, वो करंट कितना फ्लो कर रहा है 0.2 एम्पियर। तो सबसे पहले तो आप ये बताओगे कि 0.2 एम्पियर जो करंट सर्किट में फ्लो कर रहा है सर, ये करंट आखिर दो कितने सेल हैं, दो सेल हैं, दोनों सीरीज में हैं। तो जब दो सेल हो या 200 सेल हो उससे मतलब नहीं है, सीरीज में करंट किसी एक से ही निकलता है, सबसे नहीं निकलता, किसी एक से ही निकलता है। तो जो कि सबसे आए, सबसे सीरीज में अगर मान लो ये भी सेल, ये भी सेल, लाइन से पाँच सेल है, फाइव सेल है, सिक्स सेल्स हैं, तो करंट सोचो कि सबसे ड्रॉ हो जाए, नहीं, किसी एक सेल से बाहर आता है अगर सब सीरीज में है। और वो किससे करंट बाहर आता है, जिस सेल का ईएमएफ ज्यादा है। तो दोनों में से किसका ईएमएफ ज्यादा है, E one E to में देखो, E one six volt, E two two volt, यानी ई वन से ही बाहर आएगा, यानी जो करंट हमने दिखाया है वो ऐसे आएगा। ओके, अब हम आगे की बात करते हैं। तो सबसे पहले, सबसे पहले हमारी कोशिश होती है टोटल करंट निकालने की। टोटल करंट यहाँ दिया हुआ, निकालने की जरूरत क्या है, है कि नहीं। हम एक काम करते हैं, सबसे पहले टोटल रेजिस्टेंस निकालते हैं। तो साफ दिख रहा है कि ये और ये सीरीज में है, ऐसे सीरीज में है कि जो भी करंट आएगा इसमें सेम आएगा। तो सबसे पहले R2 plus R five ये सीरीज में हो गए, तो इनका रिजल्ट आ गया R2 plus R five का R2 plus R five, okay ना बेटा, आर फाइव शायद नहीं लिखा है, लिख देता हूं मैं आर फाइव की।
टू ओम ठीक टू ओम ठीक है बेटा तो कितना हो गया? R two plus R five R two five और ये टू आ गया सेवन बहुत अच्छा सर। अब ये जो R two R five solve होकर आएगा, वो और आर फोर आपस में पैरेलल हो जाएँगे। तो आप क्या बोलोगे सर? ये सेवन ओम जो आया और जो आर फोर है, वह पैरेलल में है। इनका रिज़ल्ट क्या आएगा सर? मैंने पढ़ाया था पैरेलल में दो का कैसे निकलता है। कौन पैरेलल में है? आर फोर और आर सेवन आर फोर की वैल्यू कितनी है? थर्टी। कितना होता है पैरेलल में? इंटू सेवन याद है? दोनों का प्रोडक्ट अपॉन डिवाइड आ गया टू हंड्रेड टेन ठीक है बेटा, चलो, ये दोनों सीरीज़ में इनका सेवन आ गया are to और आर फाइव का। अब ये जो सेवन आया वो आर फोर के साथ पैरेलल में ये आ गया। अब का मामला फिनिश। के अब बोलोगे सर, अब जो आया वो जो हट के ये जो आपने बनाया वो अगर देखोगे आर थ्री के साथ तो वो भी सामने पैरेलल में आएगा, ये दोनों सीरीज़, फिर जो आया पैरेलल, फिर जो लाइन खड़ी होगी फिर इसके साथ पैरेलल। तो अब ये जो आया वो आर थ्री के साथ पैरेलल, किसके साथ? आर थ्री के साथ। तो अब नया क्या निकालें सर? अब नया क्या निकाला जाए? अब नया जो मान लो, अब अब क्या बोलोगे? 210 बाय 37 एंड कौन सा रेजिस्टेंस बचा था? आर थ्री आर थ्री यानी क्या? 15 ओम। ठीक इसमें है? इनको भी सॉल्व करोगे, कुछ ना कुछ तो सॉल्व करोगे ना बेटा। सॉल्व करके कुछ ना कुछ तो आएगा। मान लो सॉल्व करके आर डैश, आर डैश की वैल्यू अब उतना टाइम नहीं है, सॉल्व करेंगे वही पैरेलल में कैसे निकालते हैं दो का, है ना, वन अपॉन ऐसे R one R two, R one R two by R one plus R two. ऐसे तो मैंने रैंडम वैल्यूज ले ली है, वरना पेपर में तो ऐसी वैल्यूज आएँगे जो सिंपल फॉर्म में आ जाए, एकदम सिंपल फॉर्म में हो, इतनी रैंडम वैल्यू नहीं आती। चलो मान लो आपने सॉल्व किया है कि एग्जाम्पल सिक्स ओम आ गया। अब बोलोगे सर इधर का पूरा मामला सॉल्व हो गया, और सॉल्व होकर जो आर डैश आया, मतलब ये दोनों क्या हो गए सीरीज में, फिर ये इसके साथ आ गया पैरेलल में, फिर जो आया फिर इसके साथ पैरेलल में, ये दोनों सीरीज, और फिर जो सीरीज में आएगा वो तीनों एक साथ पैरेलल भी बोल सकते हो। जरूरी नहीं है कि आप अलग अलग देखो, ये सीरीज फिर ये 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 तीनों पैरेलल में एक साथ भी सॉल्व कर सकते हो। आप इससे बचना चाहते हो, मैंने क्या किया, ये दोनों सीरीज फिर पैरेलल, फिर जो आया फिर पैरेलल, आप एक झटके में कर सकते हो सीरीज और फिर तीनों पैरेलल, ऐसे भी कर सकते हो, बात तो वहीं पहुंचेगा। और मान लो सॉल्व करके ये सिक्स ओम मैंने एज्यूम किया है टाइम सेव करने के लिए, आप सॉल्व कर देना, पैरेलल में जो होता है उससे कुछ भी वैल्यू आ सकती है, मैंने एज्यूम किया, चलो सिक्स ओम आ गया, आ गया सिक्स ओम। अब बोलोगे सर अब ये सर्किट कुछ इस तरह दिखाई दे, ये हो गया ए और बी, इसके बीच आपने एजम्पशन के बेस पे सिक्स ओम मान लिया। सॉल्व करने के टाइम बचाने के लिए मैंने सिक्स ओम जैसी कोई वैल्यू ले ली, कुछ ना कुछ आएगा, सॉल्व कर देना। अब यहाँ पर क्या है बेटा, ई वन है और ये क्या है, आर वन है, आर, और यहाँ पे ई टू है, आर। अब देखो, अब दिमाग लगाओ थोड़ा सा। अब बोलोगे सर अब यहाँ पे एक चीज दिखाई दे रहा है, अब मैं फाइनली जब निकालूँगा फाइनली आर इक्विवेलेंट, तो सर एक बात बताऊँ, ये वाला, ये वाला और ये वाला एक लाइन में आ गया, तो क्या आ गया मान लिया R plus six R one, ऐसा कुछ आएगा सर। तो R plus six plus R one, इसमें से आर की वैल्यू है नहीं, आर वन की वैल्यू कितनी है टेन, तो कितना हो गया बेटा आर प्लस सिक्सटीन, ये आर इक्विवेलेंट आ गया सर। फिर बोलोगे सर फिर आपने हमें पढ़ाया था जब आर इक्विवेलेंट आ जाए तो करंट कैसे निकालते हैं, ई अपॉन टोटल रेजिस्टेंस। अगर इंटरनल होता तो इंटरनल रेजिस्टेंस भी लेते, बट यहाँ सेल का इंटरनल नहीं है तो नहीं ले रहे हैं। लेकिन यहाँ पे दो सेल हैं सर, यहाँ पे दो सेल हैं, आप देखो ध्यान से, यहाँ पे ई नेट चले, क्यों चलेगा ई नेट, क्योंकि सेल भी दो हैं। तो अब क्या करें बेटा, ई नेट कैसे निकाला जाए, ये दोनों सेल सीरीज में है तो ई नेट निकालने का क्या तरीका है, एक तो E one plus E two भी होता है और E one minus E two भी होता है। तो ये कैसे पता चलेगा, जब करंट यहाँ से घूम टहल के जब वापस आएगा इधर, जितना निकला फिर वापस आएगा, तो जब देखो तो जब करंट आ रहा होगा तो इसमें पहले प्लस से माइनस जाएगा, इसमें माइनस से प्लस जाएगा, तो एक में तो चार्जिंग कर रहा है और एक में डिस्चार्जिंग कर रहा है, तो बोलिए बोलो फिर तो यहाँ पे ई नेट जो निकलेगा वो तो सर ऐसे निकलेगा ना, प्लस में तो निकलेगा नहीं। कैसे, कैसे पता चला, सीरीज में दो ऑप्शन बनते हैं, अगर दोनों में चार्जिंग वाली कहानी चल रही है तो दोनों में प्लस कर लो, दोनों में डिस्चार्जिंग चल रहा है दोनों में माइनस कर लो। लेकिन मान लो अगर एक में चार्जिंग है और एक में डिस्चार्जिंग है तो कहानी क्या चलती है, फिर तो कहानी आपको बदलनी पड़ती है, फिर तो आपको नेट जो सीरीज में वो प्लस करके नहीं माइनस करके लेंगे। तो ये कैसे पता चलता है कि किसमें चार्जिंग है किसमें डिस्चार्जिंग है, जो भी करंट निकला था जब यहाँ से बट कर डिस्ट्रीब्यूट होकर फिर वापस मिलकर जब सेम आई आएगा तो देखो आई इसमें जब जाएगा तो पहले प्लस को टच करेगा, फिर चार्जिंग कर देगा, और यहाँ जब जाएगा तो पहले माइनस को टच करेगा, जब करंट इधर जा रहा होगा माइनस को टच करता हुआ जाएगा फिर डिस्चार्जिंग कर देगा। यानी एक में चार्जिंग की कहानी बन रही है और एक में डिस्चार्जिंग। तो सीरीज में जब स्टोरी उलट के आती है तो नेट प्लस में नहीं माइनस में, माइनस में बड़ी वैल्यू को रखते हैं पहले, कौन बड़ा है, ई वन बड़ा है, तो कितना हो गया ई वन माइनस ई।
सिक्स माइनस टू। बोलोगे सर अब ये आ गया ई नेट फोर वोल्ट और equivalent resistance R plus sixteen. फिर मैं बोलूँगा ये सिक्स ओम मैंने एज्यूम किया है, सॉल्व करने का टाइम नहीं था, मैंने एज्यूम कर लिया है। आपके पेपर में कुछ डाटा इस तरह देगा रेजिस्टेंस का जिससे इतनी फ्रैक्शन वाली वैल्यू नहीं आएगी, मैं मेथड सीख लो आप, ठीक है। ये तो मैंने सॉल्व करके एज्यूम कर लिया सिक्स ओम। अब बोलोगे सर आई कितना है सर, आई 0.2 आपने दे रखा है, 0.2 is equal to four plus बस हो गया। क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, 0.2 R plus 1.2 is equal to four, बस हो गया। आर इज इक्वल टू कितना हो गया, फोर इधर जाएगा one one two point eight on zero point two क्या? यस सर, बोलो क्या? ये रेजिस्टेंस 14 ओम है, जो अननोन है वो 14 ओम है। ओके, आर प्लस सिक्सटीन था ये, सिक्स ले लिया, कोई बात नहीं। तो आप 16 से सॉल्व कर दो, है ना बेटा। 16 से क्या आ जाएगा, मैंने समझे नहीं, मैंने यहाँ पे आर इक्विवेलेंट कितना था, आर प्लस सिक्सटीन था ना बेटा। चलो तो अब 16 से सॉल्व कर दूं, zero point two R plus three point two equal to four, तो आर इज इक्वल टू आ जाएगा कितना, इधर जाएगा तो कितना, zero point eight by two यानी आ जाएगा वो जो अननोन रेजिस्टेंस है वो फोर है। कहानी हो गई खत्म, स्टोरी इज फिनिश। कैसे किया, ये दोनों series R two R five series, फिर जो आएगा सेवन ओम, आप चाहते तो इसको एक ही झटके में कर देते, मुझे इतना करने की जरूरत ही नहीं पड़ती। क्या मैं कर देता, बोलो बेटा क्या मैं कर देता, क्या मैं कर देता बताओ, तो मैं बोल रहा था। अब आप भले बताओ क्या हो गया, ये दोनों सीरीज सेवन ओम, फिर जो seven R four R three एक ही बार में ले लो ना, seven ohm R four R three, ये तीनों के तीनों पैरेलल में, इनका नेट आर डैश मान लो, तो एक ही बार में निकाल दो, one by seven plus one by R four plus one by R three, solve कर दो सब वैल्यू को, सॉल्व करके आर डैश की वैल्यू आ जाती है करीब सिक्स ओम के आसपास, जो भी आ जाए वो देख लेना। उसके बाद तो वही कहानी, फिर जो आ गया, फिर ये और ये, लास्ट में ये, ये कौन, सिक्स और कौन, उसके बाद कौन कौन बचा, आ, ये आर और ये जो सॉल्व होकर ए और बी के बीच में सब हटकर जो सिक्स ओम आया और आर वन सीरीज में लास्ट में इक्विवेलेंट ये आया। करंट का फॉर्मूला जानते हो ई अपॉन आर, क्या होता है, E M F upon total resistance, total में एक्सटर्नल प्लस इंटरनल, इंटरनल तो है ही नहीं, नहीं लेंगे। उसके बाद ई नेट में भी पंगा है, क्या दोनों सेल है, दोनों सीरीज में है, सीरीज में net E one plus E two होता है, लेकिन ये भी E one minus E two भी तो होता है। तो उसके लिए मैंने चेक किया कि जब करंट वापस आ रहा था तो जब इसमें एक में चार्जिंग करता हुआ जा रहा था, एक में डिस्चार्जिंग करता हुआ जा रहा था, तो नेट प्लस की बजाय माइनस से निकला, जो वैल्यू बड़ी है माइनस छोटी वैल्यू। उसके बाद आई के जगह पे रख दिया, ई नेट फोर पता है, आर इक्विवेलेंट में एक नोन एक अननोन है, वो अननोन रेजिस्टेंस।
ऐसे क्वेश्चंस भी। फिर क्या बोला है इसमें? फिर बोला है भाई अब आप ए और बी के बीच वोल्टेज बताओ, ए और बी के, ए और बी के बीच वोल्टेज बताओ। तो ए और बी के बीच आपको करंट तो पता ही है कितना जा रहा है ना, आई। अब ए और बी के बीच, सिर्फ ए और बी के बीच, तो ए और बी के बीच वोल्टेज क्या हो जाएगा? आई इंटू are, के बीच जो भी रेजिस्टेंस लिए हैं आई, इनके बीच जो भी रेजिस्टेंस आ रहा है फाइव सिक्स सेवन जो भी मैंने जूम किया है आई इंटू सिक्स। आई कितना है बेटा? फोर और ये six and twenty volt. One of the best question of electrical circuit. ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब थर्ड क्वेश्चन में आ रहा हूं, जो कि अपने आप में वो भी बहुत अच्छे क्वेश्चंस हैं। एक भी क्वेश्चंस मैंने किसी वीडियो में स्किप नहीं किया। मैं ये कोशिश करता हूं कि बच्चों के साथ अच्छे से पढ़ाया जाए ताकि कोई क्वेश्चन छूटे ना उनसे। अब बेटा हम आते हैं लास्ट क्वेश्चन के सॉल्यूशन। इसमें ये है ईएमएफ एक है, यहाँ सेल एक ही है, ध्यान, और ईएमएफ की वैल्यू गिवन है टेन वोल्ट। ओके, पूछा है सब में करंट बताओ I one I to. तो अभी मैंने आपको बताया सब में करंट कैसे निकालेंगे, सेम सवाल वही है। आप बोलोगे सर आपने अभी तो कराया, पहला ही सवाल तो है ये वाला, फर्स्ट क्वेश्चन जो आ गया, याद है? ये दोबारा शायद लिख दिया था मैंने आपको, मैं जानता हूँ कि आपको प्रैक्टिस कराना है, मेरा मन क्या होगा दोबारा अपने मन के दोबारा रिप्रेजेंट ए। अब बोलो बेटा एक बात बताओ, ये आपका ई है, यहाँ से करंट I चला, ये रेजिस्टेंस आर वन है, यहाँ पे आप आओगे तो ये are to resistance, इधर क्या है बच्चे, इधर रेजिस्टेंस आर थ्री है और इधर रेजिस्टेंस, मुझे सभी ब्रांचेस में करंट, इधर का करंट मैंने I one माना है, ओके, मुझे सब करंट चाहिए, I one चाहिए, टू चाहिए, फोर चाहिए, I three चाहिए। अरे भैया चाहिए तो मिल जाएगा, दो मिनट की बात है। क्या ट्रिक है, सबसे पहले हम निकालेंगे टोटल करंट। तो टोटल करंट के लिए टोटल रेजिस्टेंस साफ दिख रहा है, ये तीनों पैरेलल में है, करंट बट गए हैं। क्या बोलोगे, सबसे पहले सर सुनो, two R three R four ये सर पैरेलल में है, इनका नेट निकाला जाए सर कितना, one upon R two R three दोनों फिफ्टीन और ये thirty, one upon fifteen plus one upon R three, one upon fifteen plus one upon R four, one upon thirty. Okay, अब बोलोगे सर एलसीएम लेके सॉल्व करो, कर देता हूं मैं बेटा। One upon R dash is equal to fifteen thirty का थर्टी, ये आ जाएगा four four five, five by thirty, one by six, R dash की वैल्यू आ गई सिक्स ओम। यस, ये आ गया इधर का टोटल रेजिस्टेंस। अब ये जो आएगा टोटल वो लास्ट में आर वन के साथ सीरीज में आ गया, तो फाइनली जो आपका आर इक्विवेलेंट आया तो R dash plus R one, six plus R one, R one कितना है? फोर, सिक्स प्लस फोर, ये आ गया टेन ओम। ये आ गया, क्या आ गया? टोटल रेजिस्टेंस। फिर मैंने क्या बताया था, फिर बताया था देखो टोटल करंट, टोटल रेजिस्टेंस आ गया तो टोटल करंट निकाल दो। टोटल करंट आपका तो I one है जो निकला है, तो I one क्या हो जाएगा बेटा? ई बाई टोटल रेजिस्टेंस। हाँ, तो सेल एक ही है जो ई नेट लेने की जरूरत ही नहीं पड़ी, जो है वही नेट है। पिछले सवाल में दो सेल था तो नेट लेना पड़ा था मेरे को। ई, ई कितना है, ईएमएफ कितना है बेटा, ईएमएफ, ईएमएफ एफ टेन है और ये भी टेन आया, तो टेन अपॉइंट टेन कितना आ गया, वन एम्पियर आ गया, हो गया। अब मुझे ये सब करंट चाहिए, तो मैंने अभी आपको दो मिनट पहले ट्रिक बताया था, ये दोनों तीनों पैरेलल में है तो इनका वोल्टेज आपस में सेम होगा। इनका वोल्टेज जो होगा are to का क्या, आई टू are to, इनका वोल्टेज क्या होगा I three are three, इनका वोल्टेज क्या होगा आई फोर आर फोर। ये सेम होगा क्योंकि ये तीनों आपस में पैरेलल में है, लेकिन वो बैटरी के बराबर नहीं होगा, सेल के बराबर नहीं होगा, ये मैंने बताया था क्योंकि इसके साथ डायरेक्ट एक जुड़ा है। तो याद है हम उसको क्या मान लेते हैं, एक्स मान लेते हैं। सेम वही क्वेश्चन आ गया जो सबसे पहला सवाल। उसके बाद तो पता ही है एक्स की वैल्यू निकाल दोगे, यहां से क्या आ जाएगा I two X by R two, I two क्या आ जाएगा बताओ, एक्स बाई are to, ये तो बताया था बेटा, X by R two, X by fifteen. I three क्या आ जाएगा, एक्स बाई आर थ्री, ये भी X by fifteen. I four क्या आ जाएगा, एक्स बाई आर फोर, हो गया। फिर मैंने क्या बताया था, ये तीनों करंट को जोड़ेंगे, ये तीनों करंट का ही तो पार्ट I one है, तो क्या कहा था मैंने, एक्स बाई फिफ्टीन, अगला करंट भी एक्स बाई फिफ्टीन, अगला करंट भी X by thirty is equal to कितना, total current, total current one. बस यहां से एक्स निकाल दो और एक्स निकाल के फिर आई टू I three, ये तो फर्स्ट क्वेश्चन ही रिपीट हो गया और अच्छा है, समझ में आ गया। और जब ये नहीं होता तब क्या होता, बड़ा आसान होता, तब ये x के बराबर ना होकर सीधे सेल का ईएमएफ होता, कितना है टेन, तो ये टेन हो जाता। फिर तो हम I two I three I four यहीं से फटाफट निकाल देते। तो ये सब क्वेश्चंस आपने जो देखे वो बड़े अच्छे सवाल थे, they all are the part of the circuit, electrical circuit के क्वेश्चंस हैं। प्रैक्टिस करना चाहिए, छोड़ना नहीं चाहिए, है ना। फिर बेटा आप एक बात बताओ, मैंने आपको सारी चीजें पढ़ाई थी, याद है, मैंने आपको बहुत सारी चीजें पढ़ाई हैं और आप अच्छे से समझ भी गए हो। सर्किट के जो भी क्वेश्चंस थे ऑलमोस्ट मैंने करा दिया है, ऐसे छुड़ाया नहीं, मुझे लगता है कि मैंने कुछ स्किप नहीं किया, करवा ही दिया ऑलमोस्ट।
तो पावर के भी क्वेश्चंस कराएँ, सर्किट के भी क्वेश्चंस कराएँ, वगैरह सारे क्वेश्चंस करा दिए हैं, एक आपको टच दे दिया है। आप सारे क्वेश्चंस को प्रैक्टिस करो और आप जितना प्रैक्टिस करोगे उतने परफेक्ट हो। क्वेश्चंस की कोई लिमिटेशन नहीं होती, आप जितने भी क्वेश्चंस करो उतने कम होते हैं, बट ये दो तीन क्वेश्चंस जो दिए मैंने वो काफ़ी अच्छे सवाल थे। They are very good question. Question को कभी स्किप मत करना, हमेशा प्रैक्टिस करते रहना तो किस हिसाब से। तो अब जब मैं अगले वीडियो में मिलूंगा तो मैं एक नए टॉपिक के साथ मिलूंगा, वो किरचॉफ्स लॉ है, उसे कहते हैं किरचॉफ्स लॉ। पूरी तरह से मैंने इधर का पार्ट फिनिश कर दिया है, ऑलमोस्ट लगता है मैंने फिनिश कर दिया है, कुछ बचता तो है नहीं। अब हम नेक्स्ट टॉपिक में मिलेंगे एक नए कॉन्सेप्ट के साथ, लेकिन उससे पहले मैं आपको एक छोटी सी बात बताता हूँ, वो ध्यान रखना। आप कभी भी न्यूमेरिकल्स करने बैठो ना तो एक चीज़ ध्यान रखना बेटा, हम जो डाटा करवाते हैं रैंडम ले लेते हैं आपको समझाने के लिए। तो कभी होता है कि कैलकुलेशन में अजीब सी फ्रैक्शन में बहुत सारी वैल्यू आती है और आपके पेपर में ऐसी वैल्यूज नहीं आएगी, क्योंकि वो जो पेपर में क्वेश्चन सेट होते हैं उसमें डाटा इस तरह दिए जाते हैं कि कैलकुलेशन, ये ध्यान रखना। मेरे में फ्रैक्शन आ रहा है तो आप उससे परेशान नहीं होना। ये बेटा आप खूब पढ़िए, खूब अच्छे से रहिए। नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ मैं आऊँगा। Thank you, take care.